हेलो गाइज आप सबका वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चनलन बाठे दुरण में बहुत सारे स्टूडन्स को ये इशू आ रहा था कि इनका फार्म या तो रिजक्ट हो रहा था और कई को एपरूफ हुआ है तो बोप ने वो सब फार्म चक्किये है तो अब आप कैसे देखोगे कि मेरा फार्म रिजक्ट हुआ है कि अपरूफ हुआ है अगर रिजक्ट हुआ है तक किस रीजन के वज़े से रिजक्ट हुआ है तो आप अपना जो application status है जो application status है वो आप अपने फोन से कैसे चख कर सकती हो वो आज मैं आपको दिखाऊंगा आपको क्या करना है आपको जाना है किसी भी browser में जाऊंगा यहाँ पर chrome browser में तो chrome browser में आप सरच करोगे जो bhopi की optional website है jkbhopi.government.in तो आप यहाँ पर जाओगे नीट यूजी डाट प्यूश में यहाँ पर क्लिक करोगे पहले screen को rotate करता हूँ कि आपको अच्छी तरीके से देखे यह देख लिए home login आप login भी कर सकते हो application make payment upload documents आपको आप क्या करना है आपको जाना है application में application में application form application status पे आपको क्लिक करना है application status में आपको यह मांगेगा application number डी ओ भी अपनी और और verification code जो यहां पर लिखा है वो आपको यहां पर फिल करना है तो जब आप application number डी ओ और verification सब यहां पर इसमें फिल करोगे तो उसके बाद क्या आएगा वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा तो यह देख लीज़े यहां पर क्या आता है form checked yes approved application जो status है वो मुझे दिखा रहा है यहां पर एपरोड में जब फार्म एपरोड हुआ है तो कौन कौन सा डाक्में मैंने अपलोड किया है अगर किसी स्टूडन को अब भी application status में रिजक्टे दिखा रहा है तो उसको वहां पर रिजन भी दिया होगा कि रिजक्टे क्यों है या तो उसको जो उसने डाक्मेंट अपलोड किया है उसमें कोई deficient है तो उसको क्या करना है उसको वो डाक्मेंट फिर से अपलोड करने है तो वो कैसे वो अपने फोन से अपलोड कर सकता है उसको यहां पे डॉक्मेट अप्लोड डॉक्मेट पे जाना है और इस पे कलिक करना है कलिक करने के बाद उसको वो डॉक्मेट अप्लोड करने है फिर भी कोई इशू आ रहा है तो उसको बोपी के साथ कंटक्ट करना है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक केजिए और चानल को सबस्क्राइब केजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाहफिस